ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਵੀ ਅਫਸਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਵਿਦਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਫੇਅਰਵੈਲ ਪਾਰਟੀ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅੱਜ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਮੇਰੀ ਫੇਅਰਵੈਲ ਪਾਰਟੀ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ।
दोस्तों नमस्कार, आपके साथ चर्चा में हूं हरियाणा की राजनीति को लेकर। हरियाणा की राजनीति के अंदर आपसे बात करने चला हूं Sirsa Lok Sabha की। बिना भूमिका के आपको बता दें कि सिरसा की लोकसभा सदस्य थी, सिरसा से सांसद हैं sunita duggal. sunita duggal का भारतीय जनता पार्टी ने इस चुनाव में टिकट काट दिया है और टिकट मिल चुका है ashok tanwar को। ashok tanwar 2019 के चुनाव में sunita duggal से ही हारे थे, कांग्रेस की टिकट पर थे उस चुनाव में, और अब वो कांग्रेस छोड़कर कई पार्टियों की यात्रा करते हुए अपनी पार्टी बनाई। उसके बाद वो ममता दीदी की पार्टी में गए, फिर आम आदमी पार्टी में गए और वहाँ से आ गए बीजेपी में। भारतीय जनता पार्टी ने उनको टिकट दे दिया Sirsa Lok Sabha से। मुद्दे पर आते हैं सीधे कि कल Sirsa Lok Sabha के अंदर रैली थी, भारतीय जनता पार्टी की जनसभा थी। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल उस सभा के अंदर मौजूद थे। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल की सभा में मनोहर लाल जी ने कहा, आजकल भारतीय जनता पार्टी में परिवार और परिवारवाद की बात तो चलती है, लेकिन रिश्ते बहुत जोड़े जा रहे हैं। तो मनोहर लाल जी ने कहा कि ashok tanwar मेरा भांजा है और sunita duggal मेरी भांजी है। भांजी का टिकट कट गया, भांजे को टिकट मिल गया, तो भांजे का प्रचार करने के लिए मनोहर लाल जी भी आए हुए थे। लेकिन मनोहर लाल जी के सामने ये खेला हो गया। sunita duggal ने उस सभा के अंदर जब उनका संबोधन हुआ तो sunita duggal ने कहा कि मेरी ये जैसे फेयरवेल पार्टी है। sunita duggal का जो बोलने का स्टाइल था, बात करने का तरीका था, वो बहुत कुछ बयां कर रहा था। sunita duggal कह रही थी कि 2014 के चुनाव से पहले, 2014 का लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव जो हुआ था, आपको बता दूं कि sunita duggal income tax department में थी और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में असिस्टेंट कमिश्नर थी वे, और उन्होंने नौकरी से वीआरएस लिया था। अगर वो वीआरएस ना लेती तो अभी तक वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में होती, प्रमोशन होकर कमिश्नर तक तो बन चुकी होती कम से कम। लेकिन उन्होंने वहाँ से वीआरएस लिया, नौकरी छोड़ी। 2014 के चुनाव के अंदर वो Sirsa Lok Sabha के लिए बतौर दावेदार अपनी पूरी दावेदारी कर रही थी, लेकिन 2014 के चुनाव में समझौता हुआ भारतीय जनता पार्टी का हरियाणा जनहित कांग्रेस से। हरियाणा जनहित कांग्रेस ने टिकट दे दिया था उस चुनाव में अपने प्रत्याशी को।
हरियाणा जनहित कांग्रेस ने उस चुनाव के अंदर जो सिरसा और हिसार चुनाव लड़ा, हालांकि दोनों सीटें हार गई, लेकिन sunita duggal जी को लोकसभा का चुनाव टिकट इसलिए नहीं मिला क्योंकि वो सीट समझौते में चली गई। रतिया से विधानसभा का टिकट दिया भारतीय जनता पार्टी ने उनको, लेकिन वो विधानसभा का चुनाव हार गई 2014 में। 2019 में उनको भारतीय जनता पार्टी ने फिर टिकट दिया लोकसभा का। अब की बार भाजपा दसों सीटों पर लड़ी थी और 2019 में sunita duggal जी ने सिरसा की बंजर जमीन में कमल खिला दिया। चुनाव भारतीय जनता पार्टी जीत गई, sunita duggal सांसद बन गई। sunita duggal के बारे में हम पिछले दिनों कई वीडियोस बनाया करते थे दोस्तों। मैंने कई वीडियोस में कहा था कि sunita duggal का टिकट कट सकता है। कई जगह मैंने ये भी कहा था कि sunita duggal हो सकता है खुद विधानसभा की दावेदारी करें। हालांकि मेरे उन वीडियोस को लेकर के कुछ ऐतराज़ भी जताया गया और sunita duggal जी की तरफ से कुछ मेरे पास मैसेज भी हुआ, उनके जो परिवार के लोग हैं, कि हम जो ना तो sunita duggal चुनाव छोड़ना चाह रही हैं और भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट देगी। लेकिन मैंने कई वीडियोस में बाद में भी कहा कि sunita duggal जी का टिकट कट सकता है, भारतीय जनता पार्टी उनका टिकट काट सकती है। अंतोगत्वा वही हुआ कि टिकट कट गया। खैर वापस आते हैं जो कल की मैं आपसे बात कर रहा था। कल उस सभा को संबोधित करते हुए sunita duggal जी ने कहा, उन्होंने कहा कि ये मेरी फेयरवेल पार्टी है। उन्होंने कहा कि चुनाव जो लड़ा, पिछला चुनाव लड़ा या उससे पहले उनको टिकट मिला, वो सारी बातें तो उन्होंने कही होंगी, लेकिन उन्होंने मुख्यतः कहा कि उन्होंने नौकरी भी छोड़ी और सांसदी भी गई, टिकट भी नहीं मिला। ये दर्द था उनका, ये टीस थी, ये पीड़ा थी जो उनके भाषण में सामने निकल कर आ गई। sunita duggal जी ने जब ये कहा तो उनके कार्यकर्ताओं के अंदर ये बात जरूर गई। और दोस्तों, राजनीति के अंदर संदेश दिए जाते हैं। राजनीति के अंदर आपका एक एक बात मायने रखती है कि आप क्या बोल रहे हैं। और इसलिए मैंने आपको कहा वीडियो शुरू करते हुए कि मनोहर लाल के सामने ही Sirsa Lok Sabha पर खेला हो गया। sunita duggal जी का जो वो भाषण है, जो sunita duggal जी का वो संबोधन है, आप सुनिए इस संबोधन में वो क्या कह रही हैं।
ਐਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਬਈ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ 2014 ਚ ਅਫਸਰ ਸੀ ਤੇ ਇਨਕਮ ਟੈਕਸ ਦੇ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਮੈਂ ਰਾਜਨੀਤੀ ਚ ਆਈ ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਵੀ ਅਫਸਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਵਿਦਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਫੇਅਰਵੈਲ ਪਾਰਟੀ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅੱਜ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਮੇਰੀ ਫੇਅਰਵੈਲ ਪਾਰਟੀ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ।
ਤੇ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ 2014 ਚ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਇਨਕਮ ਟੈਕਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੀ ਮੈਂ ਰਾਜਨੀਤੀ ਚ ਆਈ। ਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸ਼ੀਰਸ਼ ਨੇਤਰਤਵ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ 2014 ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਸਾ ਤੋਂ ਚੁਣਾਵ ਲੜਨਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਾਜਨੀਤੀ 'ਚ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਅਰੁਣ ਜੇਟਲੀ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਓ, ਭੈਣ ਸੁਸ਼ਮਾ ਸਵਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਓ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਸਾ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਚੋਪੜਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਦਰਨੀय ਗਣੇਸ਼ੀ ਲਾਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੋ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਰੋਹਤਕ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰਵ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਮਨੀਸ਼ ਗਰੋਵਰ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਮੈਂ ਗਈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਆਦਰਨੀय ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਅਫਸਰ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਰਾਜਨੀਤੀ 'ਚ ਆ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੀਰਸ਼ ਨੇਤਰਤਵ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਲਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰਸਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਦਾਮਨ ਥਾਮ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਚੁਣਾਵ ਲੜੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੱਸ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ 'ਚ ਐਵੇਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕਦੇ ਕਦੇ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਟਿਕਟ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹੀ ਗੱਲ ਬਣੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, 2014 'ਚ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਟਿਕਟ ਵੀ ਚਲੀ ਗਈ। ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ 90 ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹੋਣੇ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੱਥ ਰੱਖੋਗੇ ਉੱਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਚੁਣਾਵ ਲੜਾਵਾਂਗੇ।
तो sunita duggal का संबोधन ये बताने के लिए काफ़ी है कि वो निराश हैं, वो हताश हैं, वो उदास हैं अपनी टिकट कटने को लेकर के। उनको ये भी लगता है कि नौकरी से भी वीआरएस ले लिया और राजनीति का भी वीआरएस हो गया क्या। और इस बात का संदेश जरूर उनके कार्यकर्ताओं तक पहुंचा होगा। पाँच साल वो सांसद रही हैं, लोगों से उनके रिश्ते जरूर हुए होंगे। और इन बातों से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ashok tanwar, जिनका वैसे ही कई जगह विरोध हो रहा है, किसान विरोध कर रहे हैं, सिख समाज के अंदर विरोध हो रहा है, कई जगह विरोध की बातें आ रही हैं, तो फिर इससे और भी दिक्कत हो सकती है। लेकिन सुनीता मैडम ने अपनी बात कह दी। हालांकि ये ज़रूर है कि बाद में ashok tanwar जब अपना संबोधन दिया तो ashok tanwar जी ने भी मरहम लगाने की कोशिश की sunita duggal जी पर, कहा कि आपका वेल ही वेल होगा। आप सुनिए क्या कह रहे हैं ashok tanwar।
पिछली बार 3 लाख से बहन sunita duggal जी को आप लोगों ने जिताने का काम किया। अभी वो आह्वान भी कर रही थी, उन्होंने भी लगातार संघर्ष किया। वो चर्चा भी कर रही थी कि भाई मैं किस तरीके से राजनीति में आई। वो कह रही थी कि ये फेयरवेल है। मैं हमारी बड़ी बहन को कहना चाहूंगा कि राजनीति में आना भी मुश्किल है, राजनीति में जाना भी मुश्किल है। कोई फेयरवेल नहीं है, ये आपकी फेयरवेल नहीं। अभी तो वेल वेल आगे होता रहे, सब अच्छा अच्छा आपके लिए होता रहे, पार्टी के लिए होता रहे, इनके लिए होता रहे।
तो हालांकि ashok tanwar ने कोशिश तो की, लेकिन sunita duggal का जो संबोधन था वो भारतीय जनता पार्टी को डेंट देने के लिए काफ़ी हो सकता है। वैसे आपको क्या लगता है कि सिरसा से sunita duggal जी का टिकट काटा जाना क्या भारतीय जनता पार्टी के लिए परेशानी का कारण बन सकता है? आपको क्या लगता है कि ashok tanwar जो लगातार चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं, जिनके प्रचार के लिए लगातार मनोहर लाल और नायब सिंह सैनी, हरियाणा के मुख्यमंत्री और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री दोनों पसीना बहा रहे हैं, वो कितनी मजबूती में रह पाएंगे? और आपको क्या लगता है, एक बड़ा सवाल है कि क्या हरियाणा की 10 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अपना पुराना प्रदर्शन दोहरा पाएगी? कमेंट्स बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और इस प्रकार के वीडियोज अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।